हेलो गाइस, आज हम बात करते हैं Lactazac Granules के बारे में, जो कि 200 ग्राम के पैक में आता है। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसमें Shatavari है, Vidarikand है, Sowa है, गोखरू है, Yashtimadhu है, Safed jeera है और Chandrashur है। अगर हम इसके Indication की बात करते हैं तो जो breast feeding mothers होती हैं तो उनमें जो milk production होती है उनको इंक्रीज करने में ये काफ़ी उपयोगी रहता है। ये पूरा का पूरा नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, Shatavari से, इस पर जीरा का यूज़ किया गया है इसमें, तो इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते। और ये जो बच्चे की हेल्थ है उसके लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है, उसको भी काफ़ी न्यूट्रिशन प्रदान करता है। अगर हम डोजेज फॉर्म की बात करते हैं तो आप दो चम्मच दिन में दो बार एक ग्लास मिल्क में इसको घोल के ले सकते हो, या जिस तरह आपको फिजिशियन रिकमेंड करता है। अगर हम Shatavari की बात करते हैं तो Shatavari कई रिसर्च में पता चला है कि Shatavari जो breast feeding mothers होती है उनमें मिल्क की प्रोडक्शन को बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है। ये जो prolactin hormone होता है उसको स्टिमुलेट करता है और prolactin hormone का डायरेक्टली इफेक्ट होता है milk production पे। इसके अलावा ये हमारी रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए हार्मोनल इम्बैलेंस में, एंजाइटी में, फटीग में, और इसके अलावा इसमें डायरेटिक प्रॉपर्टी भी होती है। हमारे इम्यून सिस्टम को भी ये स्ट्रेंथ प्रदान करता है और हमारी डाइजेस्टिव हेल्थ को भी इम्प्रूव करने में काफ़ी मदद करता है। अगर हम Vidarikand की बात करते हैं तो ये रेजुनेटिंग हर्ब होती है। इसमें गैलेक्टोगोइक एक्शन होता है, जिसकी वजह से जो lactating mother होती है उसमें मिल्क फ्लो को इंक्रीज करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा ये मसल स्ट्रेंथ को बढ़ाने में, इम्प्रूव करने में काफ़ी मदद करता है, एजिंग को प्रिवेंट करता है। जो ब्रीथिंग डिफिकल्टीज हो रही है उनमें काफ़ी यूजफुल रहता है, इंडाइजेशन को ट्रीट करने में उपयोगी रहता है, नोसिया और वॉमिटिंग को प्रिवेंट करता है, बर्निंग सेंसेशन में मदद करता है, यूरिनरी ट्रैक्ट से रिलेटेड जितने इन्फेक्शन होते हैं उनमें काफ़ी मदद प्रदान करता है, ब्लीडिंग को प्रिवेंट करता है। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे पॉजिटिव इफेक्ट होते हैं, ये न्यूट्रिशन के तौर पे भी काम करता है। अगर हम सोया की बात करते हैं तो ये बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी रखता है। इसमें बहुत अच्छी एंटी माइक्रोबियल और साइटोटॉनिक एजेंट के तौर पे भी ये काम करता है। इसमें अगर हम बायोलॉजिकल कंस्टिट्यूएंट्स की बात करते हैं तो एनिथोल होता है, एस्ट्रोगोल होता है, फेनिसोन होता है, बी सीटोस्ट्रोल होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे बायोलॉजिकल कंपोनेंट्स मिलते हैं। इसमें गैलेक्टोगोग प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से जो ये milk production है मदर्स में उसको प्रमोट करता है और इंक्रीज करने में मदद करता है। अगर हम गोखरू की बात करते हैं तो जो हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है उसको बैलेंस करने में ये काफ़ी उपयोगी रहता है। हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। इसमें बहुत अच्छी रेजुनेशन प्रॉपर्टी होती है और टॉक्सिन को हमारे शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। अगर हम Yashtimadhu की बात करते हैं तो तुर्की में बहुत सारी मदर्स Yashtimadhu का सेवन करती है ताकि उनका जो मिल्क है उसकी क्वालिटी और जो टेस्ट है वो इम्प्रूव हो सके। लिकोराइस में बहुत अच्छी गैलेक्टोगोइक प्रॉपर्टी होती है और ये milk production को इंक्रीज करने में काफ़ी मदद करता है lactating mothers में। अगर हम Safed jeera की बात करते हैं तो lactating mothers में milk production को बढ़ाने में ये काफ़ी उपयोगी रहता है। इसके अलावा ये एक अच्छा आयरन सोर्स भी होता है, जिसकी वजह से ये milk production बढ़ाता है lactating mothers में। अगर हम Chandrashur की बात करते हैं तो ये आयरन का, प्रोटीन का और फैटी एसिड का बहुत अच्छा सोर्स होता है। ये ऑस्ट्रोजन के तौर पे काम करता है, जो हमारे मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करने में और जो milk production है lactating mothers में उनको इंक्रीज करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रेंथ देता है और डिफरेंट डिफरेंट जो डिजीज होते हैं उनसे प्रिवेंट करने में मदद करता है। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.